Hello students, um, today I will be making some announcement regarding our upcoming mains batch, क्योंकि बहुत सारी इंक्वायरी आ रही हैं, काफ़ी सारे कन्फ्यूजन है कि कैसे होगा, क्या पढ़ाया जाएगा, ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा। तो इस वीडियो के थ्रू मैं वो क्लैरिटी आप सबको दे देता हूँ। देखिए, आने वाले चार अक्टूबर से हमारा ऑफलाइन बैच जो हमारा Ganeshguri सेंटर है वहाँ पे स्टार्ट होगा ऑफलाइन बैच। ऑनलाइन तो चलेगा ही चलेगा। सो ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेस दोनों मिलेंगी आपको आने वाले चार अक्टूबर से मेंस स्पेसिफिक बैच के लिए। और जो ऑनलाइन क्लास होगी वो लाइव फॉर्मेट में होगी, आप लाइव देख सकते हैं, अपने डाउट्स पूछ सकते हैं टीचर से टाइप करके, और टीचर उसी टाइम में आपको जवाब भी देंगे आपके डाउट्स का। उसके अलावा अगर आप लाइव नहीं देख पाए ऑनलाइन क्लासेस तो आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी मिल जाएगा, जो आप अपने कन्वीनियंस से बाद में देख सकते हैं। तो ये तो इन्फॉर्मेशन हुआ regarding the upcoming batch, mains batch, जो आप आप में से कुछ लोग जानना चाहते थे। थोड़ा सा मैं जल्दी से आपको बता दूं, वॉक ओवर करा दूं कि इस मेंस बैच में हम लोग क्या-क्या टॉपिक्स लेने वाले हैं, कैसे हम पढ़ाने वाले हैं। तो देखिए, जो मेंस स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं जैसे ethics, integrity, internal security, disaster management, international relations, governance, social justice, Indian society, art and culture and essay paper one पूरी तरह से, ये दो जो हैं सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सीधे सीधे टू फिफ्टी मार्क्स यहाँ एथिक्स में, टू फिफ्टी मार्क्स एसे में, तो ये दोनों तो इंपॉर्टेंट हैं, इन पे सबसे ज़्यादा फोकस करेंगे हम लोग। प्लस बाकी सारे जो मेंस स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं इनको भी अच्छे से कराया जाएगा। लेकिन आपको बस ये बात समझनी है कि ये ऐसे टॉपिक्स हैं जो हम मान के चल रहे हैं कि आपने प्रीलिम्स के टाइम में इनको कभी पढ़ा नहीं है। ये मेंस बैच तो ऑफकोर्स उनके लिए है जिन्होंने प्रीलिम्स एग्जाम ऑलरेडी दे दिया है, those who are hopeful of clearing prelims, ठीक है जी। तो मेंस बैच उनके लिए हम उम्मीद कर रहे हैं कि आप इसमें आएंगे। तो आपने अगर प्रीलिम्स की तैयारी भी की है तब भी हमें लगता है कि आपने ये सारे सब्जेक्ट्स नहीं पढ़े होंगे, और पढ़े भी होंगे तो पूरी तरह से आपका कंप्लीट नहीं होगा। तो इन सारे सब्जेक्ट्स में हम क्या करेंगे कि आपको पढ़ाया जाएगा, you will be taught all concepts right from basics, सब कुछ बताया जाएगा। जैसे एथिक्स मैं पढ़ाऊंगा तो हर चीज़ बेसिक्स से बताऊंगा, ठीक है जी। आपको क्लास में पढ़ाया जाएगा, प्लस डेली आपको पांच क्वेश्चंस दिए जाएंगे जिसके स्टैंडर्ड आंसर्स भी दिए जाएंगे। उस स्टैंडर्ड आंसर के बेसिस पे आप अपने आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये इन सब्जेक्ट्स के लिए होगा, मेंस स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स के लिए। लेकिन उसके अलावा भी कुछ सब्जेक्ट्स हैं जो आपके मेंस में भी हैं। For example Assam history, Assam geography, environment, Assam economy, Assam polity, Assam art and culture. ये असम स्पेसिफिक टॉपिक्स आपने पहले भी पढ़ रखे हैं, मेंस में भी है पूरा का पूरा पेपर सिक्स, तो इसको भी आपको पढ़ाया जाएगा, लेकिन ये थोड़े से फैक्चुअल हैं तो फैक्चुअल कंटेंट दिए जाएंगे। इसमें भी वही स्ट्रैटेजी होगी, पढ़ाया जाएगा, plus five questions on daily basis, आप उसको लिखें विद स्टैंडर्ड आंसर्स, आप उसको लिखें और अपने आंसर्स को इवैल्यूएट करें।
लेकिन सब एक अंतर आएगा on these topics, Indian history, polity, geography, economics, Assam history, environment का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये सारे टॉपिक्स जो हैं इनके पूरे पूरे नोट्स आपको दिए जाएंगे। बट हम मान के चल रहे हैं कि ये सारे टॉपिक्स आपने प्रीलिम्स के प्रिपरेशन के टाइम में अच्छे से इनको प्रिपेयर किया है, तो इस पर हम बहुत ज़्यादा पढ़ाएंगे नहीं क्लास में। इस पर directly we will move to that question session, पांच question, standard answer and discussion. और ये हमने इसलिए किया है, इसमें टीचिंग पार्ट को बहुत हद तक कट डाउन कर दिया है टू रेस्पेक्ट your time, क्योंकि हमें उम्मीद है कि आने वाले चार पाँच महीने में मेंस होना चाहिए। तो चार पाँच महीनों में अगर हमने ये सारे सब्जेक्ट्स भी आपको डिटेल में पढ़ाना शुरू कर दिया तो ये फिजिबल नहीं हो पाएगा कि चार पाँच महीने में आपका पूरा कोर्स अच्छे से कंप्लीट कर पाए मेंस पर्सपेक्टिव से। तो इसको पढ़ाएंगे नहीं, इसके सीधा सीधा प्रैक्टिस कराएंगे और होपफुली आपने ये सारे टॉपिक्स तो ऑलरेडी अच्छे से कवर कर लिया होगा। अब ज़रा देखिए, एक और जो बेसिक क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स के मन में कि सर जो लैंग्वेज पेपर है, जो क्वालिफाइंग लैंग्वेज पेपर है एसएमईज़ का और इंग्लिश का, क्या ये कराया जाएगा? तो हाँ, ये भी कराया जाएगा इस मेंस बैच के अंदर, ये दोनों भी सब्जेक्ट्स आपके कराए जाएंगे। एसएमईज़ में कुछ स्टूडेंट्स को इशूज़ हैं, बेसिक से भी नहीं आता क्योंकि कभी बाहर पढ़ाई कर ली, आसाम के अंदर बचपन से रहने का कम मौका मिला, ऐसे भी कई कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो हमने देखा है जिनको बेसिक्स में भी प्रॉब्लम है, बोलना आता है, लिखने में दिक्कत है, उनको अल्फ़ाबेट से सिखाया जाएगा। बिल्कुल अल्फ़ाबेट्स भी सिखाए जाएंगे कैसे लिखना है, और आने वाले तीन चार महीनों में आपको एसएमईज़ में इतना ग्रूम कर दिया जाएगा कि आप अपना जो क्वालिफाइंग पेपर उसको आराम से क्वालिफाई कर पाएँ। अब मैं थोड़ी सी स्ट्रैटेजी की बात कर लेता हूँ कि ये तो हो गया कि हम क्या हमारा कोर्स कंटेंट होगा, what we are going to teach, this is all I talked about so far. But now briefly I will be discussing how I am going to teach और how we all are going to teach at SPM IAS Academy. तो देखिए, how can be decided only on the basis of our vision या स्ट्रैटेजी में से कि क्या हमारी स्ट्रैटेजी होने वाली है आने वाले एग्जाम के लिए। हमारा ऐसा मानना है कि अगर आपने क्वेश्चंस को अच्छे से देखा, एनालाइज किया कि उसमें क्या-क्या पूछा गया है, उसको ठीक से उसके साथ जस्टिस किया और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, नाइनटीन ट्वेंटी क्वेश्चंस हर पेपर में अटेम्प्ट किए, बीस सवाल आने वाले हैं, अगर आपने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और हर सवाल के साथ जस्टिस किया, when I say justice mind it कि बहुत ज़्यादा परफेक्ट आंसर की तरफ हम नहीं जा रहे हैं, जस्टिस करना है, मतलब जो पूछा है और जो सवाल के अलग अलग कंपोनेंट्स हैं, इन दोनों चीज़ों का ध्यान देना है। तो जो पूछा है, जैसे कि पूछने में जो कीवर्ड्स होता है, enumerate, substantiate, analyse, critically analyse, ये सारी चीज़ें, इन सब में अंतर पड़ जाता है क्योंकि इन सब का स्पेसिफिक मीनिंग है। मृदुल सर ने कई सारे इस पर क्वेश्चन आंसर्स पहले भी आपको कराए हैं यूट्यूब पे, कुछ फ्री क्लासेस दी हैं, उनका भी लिंक मैं आपको आज इस वीडियो के बाद दे दूंगा। आपको वहाँ से भी पता लग जाएगा कि क्या अंतर होता है डिस्क्राइब में, एन्यूमरेट में, एनालाइज में, क्रिटिकली एनालाइज में। फॉर एग्जांपल आप जानते भी होंगे तो क्रिटिकल एनालाइज में आपको दोनों एस्पेक्ट्स लिखने होते हैं, और, और अगर आपने दूसरा एस्पेक्ट नहीं लिखा क्रिटिसिज्म पार्ट, तो एग्जामिनर आपको आधे नंबर देगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो ये हो गया to break the topic. And justice करने का मतलब, ब्रेकिंग द टॉपिक में आपको पहले तो डिस्क्राइब, एनालाइज, ये सब का मतलब समझ लेना है। फिर जो क्वेश्चन में जो पूछा गया है वो सारे पार्ट्स को आइडेंटिफाई करके आपको जवाब देना। For example there might be a question कि what do you understand by the theory of utilitarianism, what are some key criticism of it and its relevance in modern times. तो ये सवाल पढ़ते आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि ये दस मार्कर का सवाल है, लेकिन इसमें तीन सवाल पूछे गए हैं, डेफिनेशन, क्रिटिसिज्म और उसका रेलेवेंस। और हर सवाल के लिए मुझे तीन नंबर के आसपास मिलने वाले हैं, तो हर सवाल के लिए मुझे कम से कम तीन या चार पॉइंट लिखने ही होंगे। इस तरीके से आप अपने आंसर को सीक्वेंस में डेवलप करेंगे। तो कीवर्ड्स, उसके अलावा क्वेश्चन के पार्ट्स एंड जस्टिस का मतलब है कि उसमें अच्छे खासे डायग्राम वगैरह बना करके एग्जामिनर को आप फीलिंग दें कि हाँ आपने क्वेश्चन को कंप्लीट किया है अच्छे तरीके से। बट ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है और जो हम आपको डेली पांच क्वेश्चंस कराएंगे उनमें इन्हीं तीनों चीज़ों का ध्यान रखा जाएगा कि क्या-क्या पूछा गया है वो आपको साफ-साफ बताया जाए, उसमें क्या-क्या आना चाहिए, किस तरह का इंट्रोडक्शन होना चाहिए, किस तरह की मेन बॉडी होनी चाहिए, किस तरह का कंक्लूजन होना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हर आंसर जो है आपका टाइम फ्रेम में कंप्लीट होना चाहिए, गिवन टाइम फ्रेम में नौ मिनट के अंदर कंप्लीट होना चाहिए। That should be your overall strategy कि हमें हर पेपर में इस तरह की प्रैक्टिस कर लेनी है कि सवाल के साथ हम जस्टिस कर पाएँ, जो पूछा है वो बता पाएँ और नौ मिनट के अंदर लिख पाएँ। और इसी कारण से हमने ये फ्रेमवर्क डेवलप किया है डेली फाइव क्वेश्चंस की आंसर राइटिंग। हम, मेरा पर्टिकुलरली ऐसा मानना है, हमारी ये टीम का ऐसा मानना है, हो सकता है आपकी स्ट्रैटेजी अलग हो और हर स्ट्रैटेजी सही हो सकती है अपने हिसाब से, बट हम पर्टिकुलरली इसमें बिलीव करते हैं कि mains exam is more about strategy. तो अगर आपने डेली आंसर नहीं लिखा और एकदम स्ट्रैटेजिक तरीके से नहीं लिखा तो अंत में तकलीफ हो सकती है, क्योंकि बीस सवाल एक बार में सारे के सारे सवाल के साथ जस्टिस कर पाना, उनको सही तरीके से आंसर कर पाना डिफ़िकल्ट हो जाता है। इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आपके पास बहुत नॉलेज है, उस आंसर्स को लिख पाना डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो अब क्या करेंगे आप, अगर आप हमें ज्वाइन करते हैं इन दिस मेंस बैच, तो डेली पांच क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, हमारा स्टैंडर्ड आंसर, आपने लिखा, ठीक है जी। अब over a period of time होगा क्या कि हर पेपर के लिए, for example ethics and integrity के लिए आपके पास लगभग 150 क्वेश्चंस की इन्वेंट्री बन जाएगी, एक स्टोरेज बन जाएगी 150 क्वेश्चंस की, और 150 क्वेश्चंस के स्टैंडर्ड आंसर्स भी होंगे जो हमने आपको दिए हैं। I am not saying they are perfect answers, standard answers कि ये ये पॉइंट्स तो होने चाहिए। आप अंत में हर पेपर को इस क्वेश्चंस की मदद से रिवाइज करेंगे। जैसे मान लीजिए कल आपका एथिक्स पेपर है तो 150 क्वेश्चंस तो आप एक बार देख ही सकते हैं कि चलिए बताइए डी ऑन्टोलॉजिकल और यूटिलिटेरियनिज्म में क्या अंतर है, किसी पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन के वर्क एथिक्स में और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के वर्क एथिक्स में क्या-क्या अंतर होने चाहिए, क्या होता है definition of healthy environment, citizen charter का क्या सिग्निफिकेंस है, ये सारी चीज़ें अगर एथिक्स पेपर की मैं बात करूँ तो, तो इस तरह से 150 सवालों की मदद से आप उसको रिवाइज कर लेंगे। प्लस हम लोग आपको हर, हर जो टॉपिक है उसका डिटेल में नोट्स तो देंगे ही देंगे, प्लस आपको अंत में एक फ्लो चार्ट बनवाएंगे, एक फ्लो चार्ट बनवाएंगे। वो फ्लो चार्ट आपका हार्डली 10 से 12 पेजेज में पूरा का पूरा सब्जेक्ट खत्म हो जाएगा। रिलेशन दिखाएंगे इससे कि values, ethics, morality, norms, law, इनके बीच में क्या डायनेमिक रिलेशंस है और क्या-क्या एग्जाम्पल लिख सकते हैं कि अगर एथिक्स के बिना अगर वैल्यू, एथिक्स के बिना अगर लॉ बनाया जाए तो क्या प्रॉब्लम्स हो, हो सकते हैं, कैसे प्रोटेस्ट होता है, एग्जाम्पल में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, साल्ट सत्याग्रह, ये सब लिखेंगे तो आपके पास रेडीमेड मटेरियल होगा आपके माइंड में, and you have made done multiple times revision. अगर आपके पास प्रॉपर 150 सवालों की इन्वेंट्री और फ्लो चार्ट रेडी है जिसके मदद से आप पूरा का पूरा एक पेपर 3 घंटे में रिवाइज कर पाते हैं, तभी आप 10 बार रिवाइज करके जा सकते हैं। एंड वी बिलीव कि हर पेपर को अगर 10 बार रिवाइज करके हम गए तो वहाँ पे हमारे दिमाग में पूरी तरह से रफ आइडियाज़ होंगे हर चीज़ के लिए, हर सिलेबस के जो हर टॉपिक के लिए एक आइडिया होगा। कुछ भी सवाल वो पूछें आपके पास एक रेडीमेड आंसर होगा ठीक ठाक सा, जिसके मदद से आप उस क्वेश्चन के साथ जस्टिस कर पाएंगे और 9 मिनट के अंदर कर पाएंगे। दैट इज़ द की। तो ये सब हमारी कुछ स्ट्रैटेजी होने वाली है इस मेंस बैच में, अगर आप हमें ज्वाइन करते हैं तो। तो इस चीज़ को हम आने वाले 4 महीने में इंप्लीमेंट करेंगे, and that implementation is the key. I am not saying, trust me, हमारा जॉब तो जो है सो है ही है। The game is of your own consistency. अगर आपने डेली 5 आंसर्स लिखे हैं तो ये मेक और ब्रेक करेगा, it will make you hero 4 और 5 मंथ्स डाउन द लाइन जब आपका मेंस एग्जाम हो जाएगा।
उसके अलावा कुछ और बेसिक सवाल आते हैं। असमीज लैंग्वेज पेपर के बारे में आपको बता दिया, Online ऑफलाइन के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। क्लासेस चार अक्टूबर से जो शुरू होने वाली हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों में ही शुरू होंगी। ऑफलाइन हमारे Ganeshguri सेंटर पे और ऑनलाइन क्लासेस तो आपको मिल ही जाएंगी लाइव एंड रिकॉर्डेड। प्लस हमारे यहाँ पे ऑप्शनल बैचेज भी होंगे। तीन ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हमारे यहाँ पढ़ाए जाते हैं, पॉलिटिकल साइंस, इंटरनेशनल रिलेशंस जो मैं खुद पढ़ाता हूँ, मृदुल सर ज्योग्राफी पढ़ाते हैं और चिन्मय सर हिस्ट्री पढ़ाते हैं। तो ऑप्शनल इस मेंस के बैच में, इस जीएस मेंस बैच में इंक्लूडेड नहीं है। That has to be very clear and specific. ये जो बैच जिसके बारे में मैंने अभी अनाउंसमेंट किया है, चार अक्टूबर से जो शुरू हो रहा है, इसमें ऑप्शनल सब्जेक्ट इंक्लूडेड नहीं है। So if you want to go for optional also, आपको उसके लिए अलग से इनरोल करना होगा। अंत में मैं एक बात कहूँगा, मैं मैंने पहले भी कहा है, फिर से कहूँगा कि अगर आप होपफुल हैं कि आपका प्रीलिम्स क्लियर हो रहा है, कुछ लोग कॉन्फिडेंट हैं, कुछ लोग होपफुल हैं, ठीक है, अगर होपफुल भी हैं ठीक है, अगर 110 12 नंबर 105 के ऊपर ही बन रहे हैं तो मुझे लगता है उम्मीद होनी चाहिए। तो आपको अपनी पूरी मेहनत लगा देनी चाहिए आने वाले चार पाँच महीनों तक, जब तक मेंस नहीं हो जाता है। अगर किसी कारण से 105 106 नंबर वाले मिस भी कर जाते तो अगले बार तो काम आएगा ही आएगा। बट अगर आप होपफुल हैं तो भी आपको करना चाहिए, कॉन्फिडेंट हैं तो बिल्कुल करना चाहिए। आपको आने वाले चार पाँच महीने में अपनी पूरी ताकत लगा दीजिए, क्योंकि ये जो आने वाला अपॉर्चुनिटी है मेरे हिसाब से आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इस बार आप अगर आपने पूरी मेहनत कर दी तो पहले बार में आप सक्सेसफुल हो जाएंगे, ऐसा हमें लगता है। दो तीन चीज़ें हैं जो मैं अपने स्टूडेंट्स को बार बार कहता हूँ, आपको भी एक बार कह देता हूँ कि मतलब there should be no question कि हमें हार्ड वर्क करना है और कैसे करना है। मतलब हार्ड वर्क का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, hard work at any cost करना ही करना है। जो डेली पाँच आंसर्स लिखने की बात है ना, और बाद में इतना ज़्यादा हो जाएगा कि आपको लगेगा कि कितना मेहनत करना पड़ रहा है, बट करनी करिए, उसके अलावा कोई ऑल्टरनेटिव है नहीं हमारे पास या किसी के पास भी कोई जादू की छड़ी नहीं है कि हम ऐसा कुछ पढ़ा देंगे कि आप एक एकाएक से आपके बेहतरीन मार्क्स आ जाएंगे। हम आपको बहुत थोड़ा बहुत गाइड कर सकते हैं अपने हिसाब से टू आवर बेस्ट नॉलेज, लेकिन आपको डेली मेहनत करनी होगी। हम आपको इतना भरोसा दिलाते हैं कि जब आप मेहनत करेंगे तो हम आपके साथ पूरी तरह से खड़े रहेंगे और आपकी लाइफ को जितना हो सके उतना सिंपल बनाएंगे। So hard work at any cost. दूसरा जो मुझे पर्सनली लगता है कि अगर मेंस हमें क्लियर करना है अच्छे से, तो mains is more about strategy, strategy is to become an answer machine. इस तरह से अपने आप को डेवलप कीजिए, इस तरह से अपने दिमाग में फॉडर कंटेंट डेवलप कीजिए कि चाहे कोई भी सवाल आपके सामने आए, आप उसके ऊपर ठीक ठाक सा आंसर डायग्राम वगैरह बना करके एग्जामिनर को कन्वे कर पाए मैसेज कि सर मुझे इस सवाल के बारे में पता है। हर सवाल में आपको एवरेज मार्क्स निकाल लेने हैं, दस में से छः पाँच निकाल लेने हैं, and you will be the topper. So remember, hard work at any cost and become an answer machine if you have to clear mains. और मैंने तो पहले भी कहा है कि हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे to give you best of the best. हमारी जो भी नॉलेज है, जो भी कैपेबिलिटीज है, जो भी कॉम्पिटेंस है, वो सब कुछ लगा देंगे आपके लिए। Best of luck to you all.